राम राम जी। सभी देशवासियों से मेरी अपील है कि कल महम की पंचायत में हमने फैसला लिया था कि जो महिला खिलाड़ियों द्वारा 23 तारीख को शाम को 5 बजे इंडिया गेट पर कैंडल मार्च बुलाया गया है, तो वहां सब साथी पहुंचे। मेरे हाथ जोड़ के अनुरोध है हमारी मातृशक्ति, हमारे नौजवान साथियों, पूरे देश भर के लोगों से कि वो भारी तादाद में वहां पर पहुंचकर इन खिलाड़ियों का हौसला अफजाई करें, क्योंकि आप देख सकते हैं 29 दिन बीतने के बावजूद भी इन बच्चियों को न्याय नहीं मिला और इंसाफ की गुहार लेकर ये बैठे हैं। ये पूरे देश की बेटियां हैं और आज इनके साथ है, कल किसी और की बेटी के साथ इस तरह की घटना ना हो। तो आइए हम सब मिलकर इनका साथ दें। और मेरी आप सब साथियों से दोबारा से अपील है कि आप सब भारी तादाद में कल शाम को 5 बजे इंडिया गेट पर इनके कैंडल मार्च में शामिल हुए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।
देखो, जो कमेटी ने फैसला सुनाया वो कैंडल मार्च का है। 28 तारीख को वहां पे फिर पहुंचना है, 23 तारीख को जाना है वहां पे। कैंडल मार्च में ज्यादा से ज्यादा महिलाएं शामिल हो, पुरुष जाएं। कैंडल मार्च इंडिया गेट पर रहेगा, 5 बजे वहां पहुंच जाए। उसके बाद में 28 तारीख को वहां पे फिर मीटिंग होगी, तो उसमें ज्यादा से ज्यादा लोग उसमें पहुंचे। नए संसद भवन पे है तो जंतर मंतर ये वहां से ही नजदीक पड़ता है, नहीं इकट्ठा होंगे एक जगह और वहां से फिर आगे चल। और भाई जो बुजुर्गों ने सुना ये भी देख आएंगे नई संसद भवन कहाँ बनी। हाँ नहीं, ज्यादा सब लोगों को अपील करिए कि सब लोग वहां पे पहुंचे। अब देखते हैं कि कितने लोग वहां पे जाएंगे, कैसे जाएंगे, लेकिन नहीं उस पर बात चल रही है अभी, तो वो देखनी पड़ेगी, उसका फिजिकल सर्वे करेंगे कि उसके रास्ते कहाँ हैं, कहाँ कहाँ अगुआ बनी, कहाँ को जाते हैं, उसका जाकर अभी फिजिकल सर्वे करेंगे पहले। अरे टाइम तो सुबह से ही हो जाएगी, जब जहाँ आदमी जाएंगे तो भाई सुबह से ही जाते हैं। अभी पहले इनकी बात हो जाने तो फिर बता दूंगा। वहां पे लोग जाते हैं, 20, 30, 50 आदमी रोज जाते हैं, प्रेशर नहीं, अपनी बात कहते हैं वे, ये है जी ठीक है जी, हरियाणा को फायदा हो रहा, यूपी को नुकसान हो रहा, वे अपनी बात कहें। अरे ये तो गलत हो रहा, वे नु कहते हैं कि भाई आप हरियाणा चल जाओ, हरियाणा वालों से बात कर लो। हरियाणा एक आदमी जब नहीं कूदता वहीं तंग करो जा। ये है।
क्या रोल है हमारा? तो ठीक रोल है, हम तो इनके साथ में हैं सब। अपनी बात कह रहे हैं, वे लोग भी अपनी बात कहते हैं, प्रेस वाले अपनी बात कहते हैं, वहां पे जाके भी इस तरह के क्वेश्चन करें। अब हमने कहा भाई क्वेश्चन हमें से कर ले करो तुम। हमारे तो एक तो ट्वेल्व का मोटर चल रहा, एक ट्रांसफार्मर चल रहा, एक बोरिंग फेल हो गए, वैसे ही दिमाग खराब है। अब जाकर काम छुटावे।
सभी को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आने वाली 23 मई को हमें इस प्रोटेस्ट का पूरा एक महीना हो जाएगा। हम यहीं खा रहे हैं, यहीं रह रहे हैं, यहीं सोते हैं और यहीं प्रैक्टिस करते हैं। 23 मई को इंडिया गेट पे शाम 5 बजे कैंडल मार्च करने वाले हैं। मेरा आप सबसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप सब लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में आओ, हमारे इस आंदोलन को समर्थन दो, खासकर महिलाएं, बेटियां, क्योंकि ये एक भारत की बेटियों की लड़ाई है और हमें इंसाफ मिलना चाहिए। धन्यवाद।